एलन मस्क स्टारलिंक को भारत में लॉन्च करना चाहते हैं। इसे लेकर उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की, मगर ये पहला मौका नहीं है जब एलन मस्क स्टारलिंक को भारत लाना चाहते हैं। इससे पहले भी उन्होंने 2021 में स्टारलिंक को भारत में लॉन्च करने की कोशिश की थी, मगर उनके सामने एक बड़ी चुनौती रिलायंस जियो है। क्या बड़ी चुनौती पार कर पाएंगे एलन मस्क, देखते हैं आज की बात में।
एलन मस्क भारत में अपनी सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस स्टारलिंक को शुरू करना चाहते हैं। हालांकि ये कोई पहला मौका नहीं होगा जब एलन मस्क स्टारलिंक को भारत में लाने की कोशिश करेंगे। इससे पहले ये कोशिश हो चुकी है। मस्क ने इस सर्विस के लिए बुकिंग भी शुरू कर दी थी, लेकिन सरकार से मंजूरी नहीं मिलने की वजह से उन्हें बुकिंग बंद करनी पड़ी। हालांकि अभी भी मस्क की भारत में एंट्री आसान नहीं होगी, क्योंकि स्टारलिंक की एंट्री के साथ ही दुनिया के सबसे अमीर शख्स का मुकाबला एशिया के सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस जियो से होगा। बीते मंगलवार को एलन मस्क ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, जो अमेरिकी दौरे पर है। इस मीटिंग के बाद मस्क ने कहा कि वो भारत में स्टारलिंक को लॉन्च करने में इच्छुक थे, जो रिमोट एरिया में इंटरनेट पहुंचाने में मदद कर सकता है। हालांकि मस्क ने उस पॉइंट पर बात नहीं की जो स्टारलिंक के लिए भारतीय बाजार में सबसे बड़ी चुनौती है। मस्क की भारत में एंट्री के रास्ते में मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस जियो है। मामला सैटेलाइट ब्रॉडबैंड स्पेक्ट्रम डिस्ट्रीब्यूशन का है, जिसकी वजह से दुनिया के दो अमीर शख्स आमने सामने हो गए।